आपकी जिंदगी में खुशियां हो, यही हम चाहते हैं, यही इस कार्यक्रम का उद्देश्य भी है। मित्रों, यदि आप भी किसी समस्या से दो चार हो रहे हैं, यदि आप चाहते हैं कि ज्योतिष विज्ञान की मदद लेकर आप अपनी समस्याओं को सुलझा सके, तो ये मंच आप ही के लिए है। अभी साढ़े दस बजे तक डॉक्टर Shanker Adawal जी हमारे साथ स्टूडियो में विद्यमान हैं। आप उनसे सीधे प्रश्न कर सकते हैं, हमारे टेलीफोन नंबर्स पर उनसे बात कर सकते हैं या हमें भेज सकते हैं एस एम एस। अपने मोबाइल में टाइप कीजिए नाड़ी, एन ए डी I, दीजिए स्पेस, आपके जन्म की तिथि, जन्म का समय, जन्म का स्थान, आपका सवाल, आपका नाम अभी भेजिए five seven five seven five पर। अभी वक्त है एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद। भृगुनाड़ी ज्योतिष में आप सभी का ब्रेक के बाद पुनः स्वागत। आपकी जिंदगी की समस्याओं का समाधान ज्योतिष विज्ञान के माध्यम से हो सकता है। डॉक्टर Shanker Adawal जी अपने इस खास कार्यक्रम में आपकी समस्याओं का समाधान करते हैं। आपके सवालों को हम इस मंच पर शामिल करते हैं और आपकी जन्म पत्रिका के आधार पर आपको बताया जाता है आपका भूत, भविष्य और वर्तमान। अब अपने प्रश्न हमें एस एम एस के माध्यम से भेज सकते हैं। अपने मोबाइल में टाइप कीजिए नाड़ी, एन ए डी I, दीजिए स्पेस, जन्म की तिथि, जन्म का समय, जन्म का स्थान, आपका सवाल, आपका नाम अभी भेजिए five seven five seven five पर। वृषभ की हम बात कर रहे थे डॉक्टर साहब, इसमें एक चीज और सवाल एक पैदा होता है कि इनके जीवन का जो कालखंड होता है, जो समय चक्र होता है, किस समय में ज्यादा प्रोग्रेसिव होते हैं, किस समय में ज्यादा प्रगति करते हैं, करियर कब बनता है?
जैसे मैंने आपसे कहा था इनका शनि इनका प्रबल होता है, तो शनि जो इनको पीक में थर्टी सिक्स ईयर जो होता है इनका छत्तीसवां सैंतीसवां साल is a very very important year.
जी, छत्तीसवां साल Ji
And इनका जो बाईसवां चौबीसवां साल होता है ये रिलेशनशिप्स वगैरह के लिए और अपने आप को एक चेंज महसूस करते हैं कि अब हमें कुछ नया करना है, कुछ और करना है, वो एक इंपॉर्टेंट होता है। बट जो एक उछाल आता है लाइफ में, जिसे कहते हैं turning point, that happens at the age of thirty six thirty seven.
जी, Thirty six thirty seven. किसी प्रकार की शारीरिक बीमारी या कोई ऐसी दिक्कत का भी कभी सामना करना पड़ता है ज़ोडिएक साइन को, जो इस इस, इस चक्र के हिसाब से बनता ही हो कि इस चीज का परहेज रखें, इस चीज की एहतियात रखें?
देखिए ज़ोडिएक साइन के हिसाब से अगर ये लोग को जो जो ठीक ठाक हैं उनको they should be careful of पेट के नीचे वाले हिस्से के, नाभि से नीचे वाले they should be.
नाभि से नीचे का जो है भाग है
और इसमें अगर ये है कि जिनका शुक्र ठीक नहीं है, दूसरे प्लैनेट से ग्रस्त हो जाता है, तो ये मतलब औरतों से और वैसी चीजों से अलग रहें, नहीं तो भयंकर प्रॉब्लम होती है इन लोगों को।
जी
ये एक इनका डेस्टिनी का मैंने एक पैटर्न देखा है इनका इसमें, और शुक्र बहुत तो होता है तो फिर सब तरह की सेक्सुअल प्रॉब्लम्स, ये बीमारियां, ये होने की बहुत चांसेस बन जाते हैं।
जी जी जी, चांस बन जाते हैं।
Because
यानी कि अगर सूर्य साथ में है तो कोई विपरीत प्रभाव आ सकता है, सूर्य शुक्र के साथ है
शुक्र सूर्य के साथ है तो कोई विपरीत होगा, शुक्र तो सूर्य तो राजा है और शुक्र साथ में है तो ये किडनी विडनी का प्रॉब्लम तभी देगा।
और जी तब भी देगा जी
स्टोन, सूर्य शुक्र मैंने देखा जब भी साथ हो इस पर्टिकुलर राशि का टॉरस हो तो किडनी स्टोन थोड़ा बहुत प्रॉब्लम देगा।
जी
मगर सूर्य खुद ही इतना राजस्विक प्लैनेट है तो गलत काम नहीं कराता। मगर शुक्र मंगल साथ में हो और मंगल नीच का हो और शुक्र साथ में हो, छठे घर का मालिक है, तब ये दूसरे तरीकों के प्रॉब्लम देता है, क्योंकि मैंने बोला इनकी एनर्जी बहुत होती है, तो energy channelise positively is very good, और अगर एनर्जी नाले की तरफ चली गई तो फिर पानी अच्छा नहीं करने
जी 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 हाँ, एनर्जी बहुत ज्यादा। हम्म बिल्कुल बिल्कुल ठीक बात है जी। मैं जो शक्ति है वो किधर जाती है ये बहुत मायने रखती है। हमारे साथ एक और दर्शक जुड़े हैं, आशीष जी मुंबई से, उनको शामिल करते हैं। हेलो, स्वागत है आशीष जी आपका हमारे कार्यक्रम में।
हाँ जी, thanks a lot साहब।
जी, अपने बारे में कुछ पूछना चाहते हैं?
जी हाँ, मेरा डेट ऑफ बर्थ है twenty four June nineteen seventy one.
Twenty fourth of June nineteen seventy one,
जी हाँ, प्लेस है देवास एम पी।
समय बताइए।
समय है नौ बज के तेरह मिनट रात में।
Nine thirteen P M, place of birth
जी हाँ, Dewas M P.
Dewas.
जी
हम्म इंदौर के पास है।
दे, जी देवास एम पी। आशीष जी हैं मुंबई से हमारे साथ। चौबीस जून उन्नीस सौ इकहत्तर को इनका जन्म हुआ था, नौ बजकर तेरह मिनट रात्रि के समय देवास में। क्या सवाल है आशीष जी?
जी, सवाल ये है कि मेरा एक जॉब चेंज तो नहीं है, मैं बैंक में हूँ और दूसरे में जा रहा हूँ डेपुटेशन पे, तो ये कैसा रहेगा और लाइफ कैसी है? डॉक्टर साहब मेहनत बहुत करता हूँ लेकिन रिजल्ट
नहीं मिलता मन के मुताबिक, संतुष्टि नहीं है,
जी हाँ, लेकिन मेहनत तो ऐसी है कि आ, कुछ भी कर सकता हूँ, कॉन्फिडेंस।
कुछ भी कर सकता हूं। बहुत अच्छी बात है जी। कहते हैं कि मैं बहुत परिश्रमी आदमी हूं, बहुत मेहनत भी करता हूं, किसी बैंक में काम करते हैं।
भाई देखिए, आपका जो चेंज है ये आपका समझ लीजिए जो आपको टेंशन का टाइम चल रहा था ना, इस चेंज से वो टेंशन जो दिमागी टेंशन था आपको पहले, ठीक है ना, वो थोड़ा कम हो जाएगा। और जो चेंज है जून के बाद मेरे को तो अच्छा लग रहा है, आपको अच्छा लगेगा, मगर ये कि हो सकता है आपको फैमिली से थोड़ा अलग रहना पड़े या कुछ इस प्रकार के कुछ थोड़े से प्रॉब्लम आएंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, बट थोड़े बहुत इस टाइप के इश्यूज आ सकते हैं। और पूछिए।
आशीष जी, आशीष जी हमारे साथ हैं अभी लाइन पर। आप
जी जी
हम्म
आपने सुना डॉक्टर साहब ने बताया कि आपके लिए बेहतर समय होगा, और कुछ पूछना चाहते हैं इसके अलावा?
जी हाँ, मैं पूछना चाहता हूँ कि अभी बुध के बाद केतु की आएगी महादशा
हाँ
जी।
और इसके बाद शुक्र की आएगी, तो करना क्या चाहिए?
कहते हैं थोड़ा बहुत इन्होंने चार्ट को स्टडी किया हुआ, कहते हैं कि अभी बुध की महादशा के बाद केतु की महादशा आएगी सात सालों के लिए, और उसके बाद शुक्र की महादशा शुरू होगी बीस सालों के लिए।
हाँ बिल्कुल बराबर।
कैसा रहेगा ये टोटल टाइम, और क्या कुछ और भी कर सकते हैं?
अभी आपके जो अभी बुध और केतु खुद ही साथ साथ, तो केतु की दशा जो आपकी होगी उसके अंदर आपका ये रहेगा कि आप काफी मतलब स्पिरिचुअलिटी की तरफ आपका बहुत ध्यान जाएगा, आध्यात्मिक उसमें ज्यादा जाएगा।
जी जी, आध्यात्मिक अधिक हो जाएंगे। जी
और आपका जो अब जो अगला दो ढाई साल है उसमें मेरे हिसाब से आप शायद घर भी बनाएंगे, कुछ अपना कुछ प्रॉपर्टी वॉपर्टी परचेज करेंगे, और दो ढाई साल में आपका जो टाइम होगा फॉर मटेरियल प्रॉस्पेरिटी और पैसा संचित करना, ये सब इनके लिए अच्छा समय।
जी जी जी, जो अंतिम जो शनि का जो ये पीरियड चल रहा है इसमें ये सब हो सकता है। बुध की महादशा उतरते उतरते आपकी प्रॉपर्टी के लिए, आपके धन संचय के लिए अच्छे संकेत मिलते हैं। और केतु की स्थिति के बारे में आपने पूछा, केतु की महादशा के बारे में आपका सवाल था, तो डॉक्टर shanker Adawal जी कहते हैं कि आप थोड़े से स्पिरिचुअलिटी की तरफ चले जाएंगे, आप आध्यात्मिकता की तरफ बढ़ जाएंगे, ये भी एक अच्छा संकेत है। बहुत बहुत शुभकामनाएं आपके लिए। चेंज आप करना चाहते हैं वो भी आपके लिए अच्छा होगा। एक एस एम एस हमें मिला है डॉक्टर साहब, ये इन्होंने भेजा है, नाम है इनका, इन्होंने नाम अपना नहीं लिखा है, इनके लास्ट डिजिट है two five four six. S M S भेजा पंजाब से। ये कहते, इनकी जन्मतिथि है दस फरवरी उन्नीस सौ छिहत्तर, tenth of February nineteen seventy six. नाम लिखा है समीर, सबसे नीचे लिखा है छोटा सा, जी माफ कीजिए, समीर है गुरदासपुर पंजाब से। दस फरवरी उन्नीस सौ छिहत्तर जन्म की तिथि है, समय है एक बजकर पच्चीस मिनट मध्यरात्रि यानी ए एम। दस फरवरी उन्नीस सौ छिहत्तर एक बजकर पच्चीस मिनट रात के गुरदासपुर में जन्म हुआ है। अपनी आर्थिक स्थिति के बारे में जानना चाहते हैं, ये जानना चाहते हैं कि इनके घर में शिशु का जन्म कब होगा, बच्चे की किलकारियां कब गूंजेंगी, और अपने भविष्य के बारे में ओवरऑल इन्होंने जानना चाहा है कि कैसा रहेगा। समीर
एक बज के पच्चीस minute, ten to nineteen seventy six.
जी,
अच्छी बात। क्या पूछ रहे हैं?
गुरदासपुर। ये कहते हैं कि संतान का योग कब बनता है, घर में बच्चे का जन्म कब होगा और आने वाला वक्त कैसा रहेगा। विशेष रूप से आर्थिक स्थिति के बारे में जानना चाहा है कि आर्थिक स्थिति जी दो हज़ार नौ में।
संतान इस वर्ष हो जाएगी इनकी पक्का। हम्म दो
समीर जी आप हमारे कार्यक्रम में शामिल हैं, आपके लिए शुभ संकेत है, शुभ सूचना है कि इस वर्ष आपके घर में बच्चे की किलकारियां अवश्य गूंजेंगी। पूरे मेन यही होगा।
मेन मेन यही होगा इनका प्रश्न।
और आर्थिक स्थिति के बारे में जानना चाहा है, आर्थिक स्थिति कैसे रहेगी।
आर्थिक से जो इनके पास पैसा है ये बड़ा संभाल कर रहे हैं, इनको धोखा जरूर मिलेगा। इनका जुपिटर जब अकेले ग्यारहवें घर में बैठा रहता है तो मैंने देखा वो धोखा देता है, तो ये थोड़ा ध्यान रखें।
जी
आर्थिक स्थिति शनि शनि बढ़ेगी आगे, मून मार्स साथ में, इनका भी टॉरस राशि है तो मून मार्स राशि में शनि केतु बारहवें में बढ़ेगी, ठीक करेंगे।
जी जी
जिस शहर में रह रहे हैं वहीं रहें और प्रोग्रेस करेंगे। पत्री अच्छी है।
आपकी जन्म कुंडली अच्छी है समीर जी आपके लिए। और आप बताते हैं कि आपके बारे में बताया गया है कि आपके घर में जो संतान का प्रश्न आपने पूछा है इसी वर्ष प्रबल योग बनते हैं। आर्थिक स्थिति में थोड़ा सहज रहें, थोड़ा सतर्क रहें तो आपको लाभ होगा। बहुत बहुत शुभकामनाएं आपके लिए। एक और एस एम एस में मिला है डॉक्टर साहब, इनका नाम है कनिका सोनी, जन्म तिथि है six of January nineteen seventy nine, छह जनवरी उन्नीस सौ उन्यासी, six of nineteen seventy nine, six of Jan nineteen seventy nine, two forty seven P M Delhi में जन्म हुआ है।
Nineteen
Kanika Soni, six of Jan nineteen seventy nine, two forty seven P M Delhi में जन्म हुआ है। लास्ट मोबाइल का इनके डिजिट है थ्री थ्री सेवन टू। इन्होंने पूछना चाहा है कि इनकी शादी कब हो जाएगी और करियर कैसा रहेगा।
two forty seven ना nineteen seventy nine.
ji two forty seven P M
शादी तो पिछले साल का योग बना होगा, नहीं हुई होगी।
जी,
शादी इनकी डिले है, कुटुंब की जो इनको अपने कुटुंब का ध्यान रखना चाहिए। शादी डिले है और शादी मतलब जो भाग्य में लिखा वही एक दो तीन चार साल बाद, चार साल बाद शादी है, तीन या चार साल।
चार साल बाद। कनिका जी थोड़ा सा विलंब है, चार वर्ष के पश्चात आपके विवाह का योग बन रहा है। करियर के बारे में कुछ पूछना चाहा है कि करियर कैसा रहेगा, कुछ जॉब के बारे में जानना चाहते करियर अच्छा
करियर इनका अच्छा रहेगा, सन मार्स मरकुरी साथ में एट्थ हाउस में है तो फाइनेंशियल वर्ल्ड में या किसी और उसमें she will do well. Career में ये इनका इनिशियल जो, अब तो ये तीस साल की हो गई हैं तो इनिशियल थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा सत्ताईस अट्ठाईस साल के बाद, उसके बाद।
जी।